ब्रेक और रेस कौन सी है वही माउंटेन देंज है जो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने दूर से देखी थी जूम करके अब बिल्कुल उसके नजदीक पहुच गया है कि कन्या कुमारी इंडिया के बिल्कुल एंड पर पढ़ता है जहां पे तीन समुंद्रों बेयो पेंग यह इस ट्यूब की हेल्प से आगे समुंदर में जाने वाला है सरस्ते में मिल रहा है नूंगु का जूस नूंगु यानि आइस एपल बहुत ज़्यादा रिफ्रेश्टिंग और हाइडरेटिड ड्रिंक है बड़ी तेर बारिस हो रही है कि आगे वैदर और भी ज्यादा अधिए से आगे जागे संगमम घ्या दोइस ट्री आगे संगमम है सो ढखे जाखे लगासा शर्म करसे के इस बार भी तोल्टर के बार डोलों कर भी तेंपल तुरपभदी तेंपल हे गाइज वेलकम बैक टू दा चैनल मेरा नाम है रवी खरपंदा फिलाल मैं हूँ अपने होटल टीडी डीसी रामिश्रम में अगर आप लोग नहीं जानते तो हम लोग एक ट्रिप पे निकले हुए हैं जिसे हमने नाम दिया है तामिलनाडू ट्रेल्स ट्रिप में अब तक हम लोग दो टेस्टिनेशन कवर कर चुके हैं कोयम तूर एंड रामिश्रम जहां का एक्सपीरेंस हमारे लिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग था एन हर व्लोग मेरे यूट्यूब चैनल की तामिलनाडू ट्रेल्स की सीरीज में अवेलेबल है अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बार इस सीरीज को स्टार्टिंग से देख लीजिए काफी ज्यादा अमेजिंग वीडियो सीरीज है का या रहा है ऐसे क्यों जा रहा है ऐसे क्यों जा रहे हो आप समान सारा नीचे बेज दिया है सब समेट दिया है यहां से अब बिदान बिदान बाई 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 रामेश्रम में हमने दो दिन के लिए स्टे लिया था और आज हमारा यहां पर आगरी दिन है बस हम लोग यहां से चेक आउट करने में लग रहे हैं बस लेंगे अपनी लास्ट डेस्टिनेशन के लिए जो की है कन्या कुमारी अब थोड़ा सा टाइम इस होटल के गार्डन में बिताते हैं काफी दो दिनों से हम लोग बीची थे इदर भागने में घूमने में डेस्टिनेशन में साइट सीन्स में तो इसके होटल के गार्डन को ठीक से इंजोई नहीं कर पाए उसके बाद यहां से डारेक्ट निकलते हैं हिदान सो कन्या कुमारी में भी हम लोगों ने होटल टीडी डीसी में स्टे लिया है हमारा स्टे वहां पर भी दो दिन का होने वाला है सो हमारी इस टेस्टिनेशन रामेश्रम से कन्या कुमारी लगबग 312 किलोमेटर दूर है जिसे कवर करने में अप्रॉक्सिमेट 6 गंटे लगेंगी अप्रॉक्सिमेट 7 गंटे माल लिजे 7 गंटे तो डेफिनेटली लग जाएंगी क्योंकि हमें लोगों ने लंच भी करना है और रस्ता रस्ते इंजॉय करते वे चलेंगी रामेश्रम से लगबग 5 किलोमेटर आगे बढ़ने के बाद अभी अभी हम लोगों ने पंबन ब्रिज जस्ट क्रोस किया है और हमें मिली ये ब्यूटिफुल स्टरिंग डेस्टिनेशन ये बिलकुल समुंदर के किनारे है और रोड के साइड पर है हम लोगों ने गाड़ी अपनी नीचे उतार दी है देखे पीछे की तरफ समुंदर है और सामने हमारी गाड़ी खड़ी है ये experience हमारी लिए एकदम next level है इस trip में आज तक ऐसी कोई destination नहीं मिली हमें ये जो सामने की तरफ बंदा दिख रहा है ये इस ट्यूब की help से आगे समुंदर में जाने वाला है समुंदर की लहरों की help लेगा और आगे जा रहा है ये बंदा मचलियां पकड़ने के लिए इसी टाइप से ये लोग अपनी जो बगएरा परफॉर्म करते हैं इसी से इनकी रोजी रोटी चलती है बहुत दिफिकल्ट काम है मैं उड़ना चाहता हूँ नहीं जोड़ना चाहता हूँ गिरना भी चाहता हूँ बस रुपना नहीं चाहता हूँ विच प्लेस इस विच प्लेस चिकल्ट चिकल्ट फिलाल चिकल के अंदर है अपके ऐसी ड्रीपी स्पोल माहा हा हूँ अँच जट कट और पुट पुट था सॉल्ट नो सॉल्ट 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 कि यहां रस्ते में मिल रहा है नूंगु का जूस नूंगु यानी आइस एपल भूत ही ज्यादा रिफ्रेश्टिंग और हाइडरेटिड ड्रिंक है इसका थोड़ा मीठा टेस्ट गर्मियों के लिए एकदम परफेक्ट है और यह एक एनरजी भी देता है और हम लोगों ने कुछ ग्लासिज लिए और सच में यह बहुत मज़ेदार है और इसका प्राइज है 30 रूपीज पर प्रस्ते में एक वाटर पाक पड़ता था उस वाटर पाक के अंदर आए तो यहां पर एक वाटर पाक का ही रेस्टूरेंट था काफी अच्छा रेस्टूरेंट है बंदे भी बहुत डिसेंट है खाना भी अच्छा था यह वाटर पाक का एरिया और यहां है रेस्टूरें एकदम बारिश वाला मौसम हो गया, सारे काले-काले बादल आ गया है उपर, होफ़ुली जल्दी बारिश शुरू हो जाएगी, और मज़ आएगा अपने ट्रिप पे, अभी कन्या कुमारी अप्रोक्सिमेट डेड़ घंटे का रास्ता और दिखा रहा है, चलो, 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 चल जोरे ब्रेक और रेस कोन जी है बिरेक बीज में? अशलेटर पूचा था मैंने वैश्टे दो अशलेटर लिट राइट राइटा है यह वहला खलेट लेप्ट में हाँ एपर आप बीज में ब्रेक है उडा मुत बात इस अज्वावश प्रॉब्लम होती है कि तो गेर वाली थी कित अडाइम होगे चलाए हुए वा बारिश भी हो गई है नेया ने गाड़ी चलाई और बारिश चुड़ हो गई थोड़ा इधर इधर बारिश भी डर लग रहा हुए थे ना बंदे को चुलावने देते हैं पत्तम इजी नहीं करते हैं उन्हें कहां पत्तम इजी करी है बड़ी तेज बारिश हो रही है यह रोट्रिप हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि कन्या कुमारी इंडिया के बिल्कुल एंड पे पड़ता है जहां पे तीन समुंद्रों बेव बेंगॉल अरेबियन सी और इंडियन ओशन आपस में मिलते हैं कन्या कुमारी का सन्राइज और संसेट देखने का अलगी मज़ा है और वहाँ की फेमस विवेका नंदा रॉक्स मेमोरियल और थिरू वल्लू वर स्टेचू तो सबसे ज़्यादा फेमस हैं वहाँ का तो चलिए मेरे साथ इस डोट्रिप पर जुड़े रहिए और इंज्यो माउंटेन रेंज है पूरी माॉंटेंस नजर आ रहे हैं यहां से थोड़ी सी तूर यह देखो जूम करके दिखाता हूं आप यह मांटेंस हैं सारे और उसके उपर सारे क्लाउट्स क्लाउट्स हैं कर दो कर दो कर दो तुबेरी बाहों में दुनिया भुला दे जादा मज़ेदार ये एक बहुती सीनिक रूट है साउथ इंडिया के इस रूट का व्यू बिल्कुल पोड़कास्ट की तरह लग रहा है ये ब्यूटिफुल माउंटेंज और बादलों का कंबिनेशन जैसे क्लाउट्स ने उन्हें पूरी तरह से कवर कर रखा है एक मिस्टिरिकल सी फिलिंग दे रहा है जैसे दूर की तरफ जो बड़ा माउंटेंज दिख रहा है लगता है जैसे स्काई को ही टच कर रहा हो वही माउंटेंज है जो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने दूर से देखी थी जूम करके अब बिल्कुल उसके नजदीक पहुच गया है और यहाँ पे हलकी हलकी ड्रेजलिंग हो रही है और काफी ठंडी हावा चल रही है और हम लोग कड़े हुए है प्लाइ ओवर के उपर और काफी बड़ी माउंटेंज है और यह सीधी रोड आगे माउंटेंज की तरफ ही बढ़ रही है आगे वैदर और भी ज़्यादा ठोड़ा खतरनाक सा लग रहा है तो लेट सी देखते हैं आगे चल के वैदर कैसा हो जाता है अभी वैदर बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग हो रखा है और अभी शाम के कुछ साड़े तीन बज़ रहे हैं कन्या कुमारी के रोड्स पर ये विंड मिल्स हर जगा देखने को मिलते हैं एडिंग सचे फ्युचुरिस्टिक वाइप्स नेचर और टेकनोलोजी का परफेक्ट कॉम्बो है ये पीछे माउंटेंस और क्लाउट्स और सामनी की तरफ ये विंड मिल्स सचे ब्रीथ टेकिं ड्राइव करते वक्त ये सीन देखना एक अलगी एक्सपीरियंस हैं सीरियसली कितना मज़ेदा ट्रिप बन गया है बिल्कुल फ्रेश एर का फील और ऐसा लग रहा है जैसे कि सब कुछ परफेक्ट है एकदम पीस्फुल वाइप्स इस रोड ट्रिप का असली मजा तो ऐसे राउट्स को ही देखने में मिलता है स्मूथ रोड्स हलका सा ट्रैफिक और ये जो टर्स आ रहे है ना एकदम ड्रीमी साउथ इंडिया के ये रोड ट्रिप्स वाव सामने लेफ्ट और राइट जारी है रोड सामने ये पूरा समूंदर दूर दूर तक फैलावा समूंदर एंड में पहुच गया हम कन्या गुमारी टोल लगेगा लगता है आज भी हमारी बुकिंग है टीटी डीसी तामिलनाडू टूरिजम डवलप्मेंट कॉर्परेशन वही ये वही होटल है जिसमें हम लोग रामिश्रम में रुके थे ये प्रोपर्टी भी पूरी के पूरी समूंदर किनारे पड़ती है सेम टाइप से बनाई वी प्रोपर्टी है ये भी लगा दिया रिशेप्शन के बिल्कुल सामने और चलते हैं एक पर रिशेप्शन पर बात कर लेते हैं इक पऽच व कर दिने के प्रोपर्टीज! कलम लुकेित की गाइस मंगु वणा रिवने लंसरी दूरी तुर लुके घुंड है स्थ्हें लुठी duy्वकेशन पर जो आजो वे चले रूम देखे लेते हैं, सामने वाला ही रूम है हमारा, 102, यह रूम है, जहाँ एक डबल बैड है, काफी, स्पेशियस रूम है, ट्रैसिंग टेबल है, इसी है, दाइनिंग टेबल है, वार्ड्रोब है, यहाँ क्या है? सब्सेट है, वालकनी, यहाँ बालकनी है, काफी, बड़ी बालकनी है, बालकनी के सामने है, ब्थीफुल गार्डन, और यहाँ से लाइट हाओस का व्यू नजरा आता है, पूरा गूरा लाइट हाओस नाजरा रहा है, डेफिनिटली, यह सिविु नहीं है, I was Meth CI.enas Tobète औरूम प्रोपर्टी इस अमेजिंग आज के लिए सब सेट है अगले दो दिन के लिए ये रूम हमारा है सो अब रेस्ट करेंगे डिनर करेंगे और मिलते हैं आप से नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक केर गुड़ नाइट मैं उड़ना चाता हूं ना तोड़ना चाता हूं गिरना भी चाता हूं बस रुपना नहीं चाता हूं